तो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर ललित आपके सामने और आज हम बात करेंगे मैथमेटिक्स के सेशन की। इस पूरे कंप्लीट आवर में हम मैथमेटिक्स पर डिस्कशन करेंगे, बेहतरीन सवाल होंगे और कैसे हम उनको छूमंतर करेंगे ये सब आप लोग आज देखेंगे। ओके, वेरी गुड। तो चलो शुरू करें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो और आग की तरफ फैला दो चारों तरफ। ओके, तो चलो पहला सवाल आपके सामने, बहुत सिंपल सवाल रखा है। पहला प्रश्न, क्योंकि ये एमसीक्यूज बेस्ड कंप्लीट महामैराथन है जिसके अंतर्गत आपको चीजें समझनी होंगी। और यहां पर एक प्रैक्टिस सेशन बनाया गया है जिसमें हम लगभग 30 क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। डिपेंड करेगा आप पर, आप कितना फास्ट इसको करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन मार्क का square root minus thirty four is equal to four eighty four, इनमें से कौन सा सही है? देखते जल्दी से जवाब दीजिएगा भाई, बहुत ही सिंपल सवाल दिया, सिंप्लीफिकेशन से है सवाल और आप सभी लोग जानते हैं सिंप्लीफिकेशन बहुत इजी है, सिंप्लीफिकेशन को आप आसानी से कर सकते हैं। सिंप्लीफिकेशन का सवाल आपके सामने मैं रख रहा हूं। ओके, तो question number 1, square root of question mark, you can put question mark की जगह आप एक्स भी पुट कर सकते हैं। और देखते हैं सवाल कितना आसान है। अगर मैं इसकी बात करता हूं, अगर क्वेश्चन मार्क आपको भारी लगता है तो मैं इसको ऐसे कर देता हूं, square root of x minus thirty four. अगर हम इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं, चार सौ चौरासी का वर्गमूल, बहुत बढ़िया, डी ऑप्शन मिला है, बहुत बढ़िया जवाब ममता जी का, वेल डन ममता। तो आपने कहा चार सौ चौरासी, इसका वर्गमूल निकालें, दैट इज 22, 22 हो जाएगा ना। ओके, अब देखें x का रूट इज इक्वल टू क्या है, 22 प्लस 34, और x का square root is equal to 56, और x बराबर व्हाट, दैट इज 56 का स्क्वायर, दैट इज 3136। अब ये आप कैसे निकालें इसको भी मैं इधर बता देता हूं। इसको शॉर्ट में कैसे करेंगे। ओहो महेंद्र जी यादव जी इतने गुस्से में, डी बिल्कुल सही जवाब है एकदम, इसको तो हंस के देना चाहिए था आपको, आप तो गुस्से में हो गए गरम। <laughs> चलो देखते हैं चार सौ चौरासी को कैसे किया मैंने। दो तरीके हैं, आप या तो ऐसे कर लो जैसे आप जोड़े बना के करते हो सबको आता है, आप फैक्टर कर लो, या फिर आप शॉर्टकट देख सकते हैं कि इस पे 4 है ना, तो ये 2 के या 8 के स्क्वायर पर मिलेगा। दो अंक यहां से छोड़ दो तो 2 और 3 के स्क्वायर के बीच में 4 आता है, छोटी संख्या 2, दो तीन अच्छे, ये छोटा है तो 2, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं। नहीं तो आप ये काम कर सकते थे, जैसे आपको पता है 2 दूनी 4, आपने यहां पर 2 जोड़ा, ये हो गया 4, आपने 84 यहां से निकाला, 2 आपने यहां पुट कर दिया, 84। तो there are lots of way to find out the square and square root, easily कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो राइट ऑप्शन था ऑप्शन नंबर डी, एकदम सही जवाब। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपके स्क्रीन पर ये रहा।
देखते हैं इसका जवाब आप मुझे क्या देते हैं। Okay, let's see what will be your right answer for this question. Okay, एक भिन्न के अंश में 25% की वृद्धि करें तथा हर को दोगुना करें तो प्राप्त भिन्न 5/9 है। मूल भिन्न क्या है? यानी increase the fraction by 25% and double the denominator, then the fraction obtained is 6 by 9. What is the original variant? What is the original fraction? तो यहां पर सवाल आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर को जरूर दोस्तों मेंशन करते रहें, क्वेश्चन नंबर को जरूर मेंशन कर दें आप कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। This is question number 2। और देखते हैं जनरली हम क्या करते हैं अगर हमें नहीं पता है स्मार्ट वे, तो हम कैसे करते हैं। हम मानते हैं माना भिन्न एक्स अपॉन वाई, और उसने बोला एक्स में 25% की वृद्धि, तो एक्स प्लस एक्स गुणा 25% अपॉन वाई का डबल हो गया तो वाई में वाई जोड़ दिया, that is, and then you are putting the value, so it will create some issues, it will create some problem just because of ये तरीका थोड़ा सा खतरनाक है। तो क्यों ना मैं आपको एक स्मार्ट वे बताऊं। चलो, क्योंकि परसेंटेज में यहां बात लिखी है और सब साथ जानते हैं परसेंटेज का मीनिंग क्या होता है, सब जानते हैं परसेंटेज का मीनिंग क्या होता है। परसेंटेज का मीनिंग होता है 100 के बराबर, इट्स इक्विवेलेंट टू 100। तो मैंने क्या माना, मैंने 100% इसके एनआर को माना और 100% ही मैंने इसके डीआर को माना। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। 100% एनआर, 100% डीआर मैंने इसको माना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। Very good. उसने बोला अंश जो है 25% बढ़ गया तो प्लस 25 यहीं कर दिया। उसने बोला ये डबल हो गया तो भाई कितना हुआ, 125 बटा 200 परसेंट। बात समझ में आ रही है? उसने बोला 100 को मैंने 25 बढ़ाया तो मैंने 125 लिख दिया। उसने बोला 100 को डबल कर दो, बोला ना उसको डीआर को डबल कर दो तो 200 हो गया। अब वो किसके बराबर है? आपने कहा 5/9 के बराबर है। तो बस इस केस में एक चीज याद रखनी है, फ्रैक्शन कौन सा है, ये वाला। तो इसमें जो अंश है ना ये वाला, ये अंश ही रहेगा। हम इसमें गड़बड़ी कर देते हैं, हम इसको ऊपर लिख देते हैं, इसको नीचे लिख देते हैं, तो बदल जाता है। तो याद रखना ये 5 अंश है तो ये अंश के फॉर्मेट में ही रहेगा। बस हो गया सवाल। इसकी गुणा इसमें कर दो, 200 मल्टीप्लाई बाई 5 अपॉन इसकी इसमें कर दो, 125 मल्टीप्लाई बाई 9। अब देखो 5 पंजे 25, 25 अट्ठे 200, तो ये 8/9 is the right answer. Is it clear? Yes के no? B is not the right answer, B is wrong answer. तो देखो भाई तरीके से समझना है सवाल और जल्दबाजी में गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है दोस्तों। सब तैयार हो जाओ, जाग जाओ, क्या नींद में हो आप लोग? उठो, जागो और युद्ध करो सवालों के साथ। तो राइट ऑप्शन क्या है? तो right option is eight by nine. Hope so समझ में आ गया होगा आप सभी लोगों को। वेरी गुड, क्लियर है? 2 का सी, बढ़िया जवाब। एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर गलत हो गया, कोई बात नहीं है, गलत सही तो चलता रहेगा। आपको स्मार्ट मेथड समझ में आ गया ना, बाकी तो ऐसे सवालों को नहीं छोड़ोगे ना पक्का? अगर नहीं छोड़ोगे तो यस करके बता देना। एक और सवाल, किसी वस्तु के मूल्य में पहले 10% की वृद्धि करें, उसके बाद उसमें 20% की वृद्धि करें, पहले 10% बढ़ाई फिर 20% बढ़ाई, और यदि अंतिम बढ़ा हुआ मूल्य 33 रुपए है, अंतिम बढ़ा हुआ मूल्य 33 रुपए है, तो प्रारंभिक मूल्य क्या था? यानी आपने किसी की कॉस्ट में पहले 10% बढ़ाया, फिर आपने उसके बाद 20% बढ़ाया और लास्ट में आपको 33 आया, तो उसका कॉस्ट प्राइस कितना, उसका प्रारंभिक मूल्य कितना है? बहुत सिंपल सवाल है। एक बार और आकाश अभी बताता हूं, इसके बाद बताता हूं। हाँ, मैथ की क्लास डेली चलती है महेंद्र जी, इट्स ये डेली होती है क्लास। अब ये 4 दिन तक लगातार 1 बजे चलेगी, आज भी कल भी संडे मंडे, 4 दिन 1 बजे आपको मिलेगी। ओके चलो देखते हैं। तो किसी वस्तु के मूल्य में पहले 10% की वृद्धि कर दो, उसके बाद उसमें 20% की वृद्धि कर दो, तो बड़ा ही आसान सवाल है, बड़ा ही इजी सवाल है, अगर आप चाहेंगे तो चुटकियों में होगा। कैसे देखो, no need to let X and Y and Z, कुछ नहीं करना है। क्या करना है समझो, आपको याद होगा जब भी दो कॉन्जुगेटिव परसेंटेज बढ़ते हैं घटते हैं, एक बढ़ता है एक घटता है, तो मैं इफेक्टिव परसेंटेज लगाता हूं, उसको सक्सेसिव परसेंटेज के नाम से भी जानते हैं। कोई चीज 100% रही होगी पहले, अब उसमें क्या हो गया पहले, यानी याद है ना formula A plus B plus A B by hundred, सबको पता होगा इसका, तो बच्चे बच्चे को पता होगा, है ना। तो ए कितना, आपने कहा 10, बी कितना, आपने कहा सर ये भी 10, 20 प्लस 10 मल्टीप्लाई बाई तीस अपॉन हंड्रेड, तो ये कितना हो गया 10 और 20 30 और 2 32। तो टोटल मिलाकर देखा गया तो उसकी प्राइस में 32% की वृद्धि होगी, टोटल 32%। आरती जी गुड आफ्टरनून। टोटल कितना हो गया, 32% का इंक्रीमेंट हो गया भैया। अब 32% का इंक्रीमेंट का मतलब क्या हुआ, 100 पहले था, 100 पहले और 32 ये बढ़ गया जो आपने यहां से बढ़ाया, तो ये 132% हो गया। अब ये 132% किसके बराबर है, उसने बोला 33 रुपए के बराबर, तो ये 33 रुपए के बराबर। आपसे क्या पूछा है, पूछा है 100% किसके बराबर होगा, क्योंकि इनिशियल में प्राइस 100% ही तो होगा, उस पर तो आपने बढ़ाई होगी, वृद्धि करी होगी, है ना। तो 100% किसके बराबर, तो इसकी मल्टीप्लाई ऐसे कर दी, तो 33 मल्टीप्लाई बाई 100 अपॉन 132, ये कटा 4 बार और 4 से कटा 25 बार, तो वस्तु का प्रारंभिक जो मूल्य था वो 25 था, शायद आपको दिख रहा होगा, that is 25। Clear, any issue, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे बताओ, समझ में आ गया? तो आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, अदरवाइज एक तरीका यहां भी लिख देता हूं, पहले 100% था, पहले आपने उसमें 10% निकाला उसका, तो कितना हो गया, आपने कहा 110। अब 110 पर फिर कितना बढ़ा, उसने कहा 20%, फिर 20% बढ़ा दिया आपने, अब कितना हो गया, आपने कहा 32, तो 22, तो 132 हो गया, आएगा यही। लेकिन इसको यूज ना करके आप सीधा इफेक्टिव परसेंटेज को यूज करेंगे, then you will get the answer. Clear है? यस के नो? एक बार यस करके बताओ, नहीं तो फिर आगे चलते पीछे वाला सवाल किसको समझ नहीं आया था?
प्रीवियस क्वेश्चन भी शायद किसी को समझ नहीं आया था, वो कौन दोस्त है मेरा, जरा बताएं मुझे एक बार। Good afternoon Shalini ji. Okay, बढ़े आगे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को? बहुत बढ़िया से आप लोगों के मैं आंसर देख रहा हूं, आपके कमेंट में मुझे अच्छे से मिल रहे हैं, बहुत बढ़िया जवाब। नहीं सर नहीं आया, ये वाला नहीं आया कि पीछे वाला नहीं आया? शालिनी दोबारा समझो, फिर समझाता हूं दोबारा से अगर समझ नहीं आया। बहुत इजी है। आपके पास एक चीज थी जो हंड्रेड परसेंट थी, उसमें पहले दस परसेंट की वृद्धि हुई, जो वृद्धि होने के बाद उसमें फिर बीस परसेंट की वृद्धि हुई। तो मैंने सिर्फ वृद्धियां निकालनी इन दोनों से, और उसको बोलते हैं इफेक्टिव परसेंटेज, जैसे सक्सेसिव परसेंटेज, मैं उसको इफेक्टिव परसेंटेज बोलता हूं। टोटल कितना इंपैक्ट पड़ा उसका, कितना प्रभाव पड़ा, तो आपने कहा दस परसेंट पहले बढ़ा, बीस परसेंट उसके बाद बढ़ा, फिर दस गुणा बीस बटा सौ मैंने कर दिया, तो ये टोटल कितना हुआ, दस और बीस तीस प्लस बत्तीस परसेंट टोटल हो गया। यानी उस वस्तु में इन दोनों इंक्रीमेंट करने के बाद बत्तीस परसेंट की बढ़ोतरी हो गई। ये बात समझ में आ गई? ये बात समझ में आ गई? अब ये बत्तीस परसेंट तो बढ़ गया, बेसिक कितना था हंड्रेड परसेंट, जो वस्तु होती है अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, तो वो टोटल कितनी बढ़ गई, सौ परसेंट से बत्तीस परसेंट और बढ़ा दो तो टोटल कितनी बढ़ी दोनों इंक्रीमेंट के बाद, आपने कहा एक सौ बत्तीस परसेंट लिख दूं, तो टोटल वस्तु का प्राइस इस समय परसेंटेज की बात कर रहा हूं मैं, मैं अमाउंट की बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक सौ बत्तीस परसेंट परसेंटेज में बढ़ गई। और उसने बोला था सवाल में कि किसी मूल्य को बढ़ने पर उसमें अंतिम मूल्य तैंतीस है, यानी इन सब बढ़ोतरी के बाद इसका रुपए में मूल्य तैंतीस था। उसने पूछा था प्रारंभिक मूल्य कितना था, हंड्रेड परसेंट कितना था, तो आपने निकाला आराम से, ये क्वेश्चन मार्क है, तो ऐसे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो देखो एक सौ बत्तीस मल्टीप्लाई बाई क्वेश्चन मार्क बराबर व्हाट, हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई थर्टी थ्री, या आप क्वेश्चन मार्क का वैल्यू निकालेंगे तो हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई थर्टी थ्री अपॉन वन थर्टी टू। अब इसको डिवाइड कर दिया, ये तो चार बार कटता है, इसको काटो तो पच्चीस, तो राइट ऑप्शन इज ट्वेंटी फाइव, उसका प्रारंभिक मूल्य पच्चीस रुपए था। इज इट क्लियर नाउ? प्रणाम प्रणाम। अरे ललित जी कैसे हैं? नमस्कार नमस्कार, स्वागत। बढ़ते हैं आगे, एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर रखता हूं। ओके वन मोर, एक और सवाल, चलो देख लेते हैं इसका जवाब क्या देते हैं आप। चल जा। ओके, किसी घन की भुजा आठ सेंटीमीटर है, घन मीन्स क्यूब, किसी घन की भुजा आठ सेंटीमीटर है तो उसमें चार सेंटीमीटर लंबे, दो सेंटीमीटर चौड़े और एक सेंटीमीटर ऊंचे कितने बॉक्सेस आ सकते हैं? बहुत इजी सवाल है, हलवा टाइप सवाल है भाई। आ गया ना शालिनी? वेरी गुड। तो ये बताओ, if the side of a cube is eight centimetre then how many boxes can it be? Of four centimeter long, two centimeter wide and one centimeter height can be put into this block. What is your answer? What will be your answer? So let's see.
I am making some figure, तो आप उसको देखिएगा। ये था आपका क्यूब नंबर एक, जिसकी कितनी है, आपने कहा सर इसकी तो लंबाई चौड़ाई कुछ और होगी, क्या है, ऐसे आपने मिला, ऐसे तो बनता है क्यूब। ओके, उसने कहा घन की भुजा, इसकी सारी भुजा एट सेंटीमीटर है, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसने बोला उसमें दो सेंटीमीटर लंबे चौड़े और एक सेंटीमीटर कितने रखने, क्यूबॉइड, घनाभ बन गए वो, तो घनाभ कितने होंगे, ये वाला ऐसे घनाभ हो गया, चलो घनाभ ऐसे होता है, है ना। उसने बोला ये सेंटीमीटर में कितना था, चार दो एक, चार दो और एक। अच्छा मुझे बताओ, अगर इस बड़े वाले क्यूब में इस छोटे वाले बॉक्स का डिवाइड कर दूं तो मुझे पता लग जाएगा ना, क्योंकि इसके वॉल्यूम में इसका वॉल्यूम का डिवाइड करूं तो नंबर ऑफ बॉक्सेस मिल जाएंगे, नंबर ऑफ बॉक्सेस मिल जाएंगे कि नहीं मिलेंगे, कि कितने बॉक्स आएंगे। भाई इसका पूरा वॉल्यूम निकाल के इसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया, इसके आयतन से इसके आयतन को डिवाइड किया तो मुझे पता लगा कितने बॉक्स रख सकते हो। तो इसका आयतन क्या होता है, आपने कहा क्यूब है, तो इसका मतलब क्या होता है ए क्यूब, और नीचे वाले का क्या होता है एल बी एच, क्योंकि ये क्यूबॉइड है। ए क्यूब का मतलब कितना हुआ, आपने कहा eight multiply by eight multiply by eight, और एल बी एच कितना हुआ, चार गुणा तीन गुणा सॉरी दो गुणा एक, फोर इंटू टू इंटू वन। अब चार दूनी आठ से आठ कट गया, एट एट जा सिक्सटी फोर, तो यानी आप कुल मिलाकर के चौसठ बॉक्स रख सकते हो। जवाब देखते हैं, जवाब। हेलो सर, मेरे सब्सक्राइबर बढ़वाओ भाई। ओके, मैं बताता हूं, कोई दुकान अगर मुझे मिलती है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा सब्सक्राइबर कहां मिलते हैं, तोल में मिलते हैं कि मोल में मिलते हैं, अभी तो मुझे नहीं पता है। चलिए, तो जवाब मिला सिक्सटी फोर। कोई प्रॉब्लम किसी को? Any issue, any problem, is everything okay now? मैं आगे बढ़ूं? सबको समझ में आया कैसे आया है, डिटेल में समझ में आ गया ना? वेरी वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल आपकी तरफ आ रहा है, नन्हे नन्हे कदमों से स्वागत कीजिए। किसी धनराशि के दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर मात्र चालीस रुपए है। यह धनराशि कितनी है यह आपको बताना है। If the difference between the compound interest and the simple interest of two years is forty rupees from the ten percent annual rate of interest of a money, then how much is this amount? ये क्वेश्चन आपके सामने है। It's four thousand, it's thirty six hundred, it's forty two hundred और thirty two hundred. What will be the right answer? मैं जब तक जल ग्रहण करता हूं आप सवाल को ग्रहण करो और जल्दी से इसका मुझे प्रत्यास्मरण करके इसका उत्तर जल्दी से दो। पानी जिसको पीना है वो भी पी सकता है। ओके, जवाब हमको जवाब चाहिए, चाहिए तो भैया चाहिए, जल्दी दो, क्या होगा जवाब? और नहीं होगा तो हम खड़े हैं यहां पर आपके सामने बताने के लिए। समझते हैं इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको तनिक पेन भी नहीं चलाना पड़ेगा, ये विदाउट पेन ही कर लोगे आप। आंखों ही आंखों में इशारा हो गया और बैठे बैठे हमारा सवाल प्यारा हो गया, ऐसे काम बन जाएगा। कैसे देखो, किसी धनराशि, तो आपको अगर कॉन्सेप्ट पता है, रटा रटाया ज्ञान नहीं चलेगा। एनसीएफ बिल्कुल मना करता है, कतई बिल्कुल मना, रटना पाप है और जो रटे उसके घर में सांप है, ऐसा एनसीएफ कहा जाता है। तो आप समझना, एनसीएफ की बात मानो, कॉन्सेप्ट को समझो। क्या है भाई, दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो साल का ब्याज। अब दो उसने पूछे, ये हुआ सिंपल इंटरेस्ट, ये हुआ कंपाउंड इंटरेस्ट। अब ये तो पता है ना, साधारण ब्याज हर वर्ष बराबर रहता, बदलता ही नहीं, वो कभी बदलता है क्या? अगर आप साधारण ब्याज पहले साल में एक हजार लेंगे तो हर बार हजार ही मिलेगा। वहीं कंपाउंड इंटरेस्ट क्या कहता है? कंपाउंड इंटरेस्ट कहता है कि जितना ब्याज मिलेगा वो तो है, प्लस उस ब्याज पर भी ब्याज देना पड़ेगा। ये दो चीज आपको समझ में आती हैं। ओके, देखते हैं। तो ऐसा ही पहली साल में ब्याज कितना मिला दस परसेंट, दूसरे साल में कितना मिला वो भी दस परसेंट, तो टोटल कितना मिला बीस परसेंट ब्याज। तो भाई आपको जो ब्याज मिला है साधारण ब्याज वो बीस परसेंट मिला है। अब मैं कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करता हूं, शायद आप सबको पता हो, ना पता हो तो मैं बता देता हूं। पहले वर्ष के लिए साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों बराबर होते हैं। यानी अगर मैं बात करूं कंपाउंड इंटरेस्ट की तो पहले साल के लिए दस, अगले साल के लिए ये तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन इस ब्याज पर भी ब्याज दस का दस परसेंट एक ये और लगेगा। समझ रहे हो ना भाई, पहले साल दस रुपए दोनों में, इसमें कुछ जुड़ता नहीं इसलिए दस परसेंट अगले वर्ष भी रहा, लेकिन ये इस दस परसेंट पर भी दस परसेंट का ब्याज लेगा। यही तो चक्रवृद्धि ब्याज कहता है कि सौ पर तो मिलता है दस, कोई प्रॉब्लम नहीं, जितना भी ब्याज होगा उस पर भी ब्याज लगेगा। तो एक ही हो गया, टोटल कितना हो गया दस दस बीस और इक्कीस परसेंट। तो चक्रवृद्धि ब्याज बना इक्कीस परसेंट। अब सवाल तो समझ में आ गया, ये तो खत्म ही होगी टेंशन कि कंपाउंड इंटरेस्ट इक्कीस परसेंट, सिंपल इंटरेस्ट बीस परसेंट और दोनों का अंतर चालीस रुपया। यानी मैं क्या कर दूं, यहां ब्लॉक में बंद कर देता हूं इसको और देखता हूं, यानी इक्कीस परसेंट माइनस बीस परसेंट, यही तो हुआ, यानी एक परसेंट है दोनों का अंतर। आपने क्वेश्चन परसेंटेज में निकाला तो एक परसेंट का आपको अंतर मिला।
लेकिन क्वेश्चन में तो चालीस रुपए है, इसका मतलब क्या है कि भाई एक परसेंट का मतलब चालीस रुपया है, और जो इनिशियल अमाउंट होता है जिसको आप बोलते हैं प्रिंसिपल अमाउंट, परसेंटेज में लड़ाई कर रहे हैं जब से हम, तो हंड्रेड परसेंट ही होता है वो हमेशा। तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू पूछ रहे हैं भाई साहब, तो कर दें ऐसे, तो चालीस में सौ की मल्टीप्लाई की तो मात्र चार हजार रुपए आपका आंसर आया। क्लियर है भाई, बात समझ में आ गई? It is four thousand rupees, option number one. आप लोगों का जवाब थोड़ा सा गलत हुआ है, आदित्य ने सही कहा है, बाकी आ, अनीश और अनूप आपका है कैसे हैं, बाकी लोगों ने जवाब थोड़ा सही नहीं किया। Is it clear now? Yes के नो? हाँ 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 हाँ, कुछ तो कहो, यस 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 नो, कुछ तो कहो। ओके, मुझे कितना सर, आपको कितना कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता है अनअकैडमी की तरफ से? मुझे तो कंपाउंड इंटरेस्ट इतना मिलता है, मैं तो दब चुका हूं उसमें, अब तो निकालने वाला चाहिए मुझे। मेरे यहां वैकेंसीज खाली हैं सीए और अकाउंटेंट्स की, ठीक है, कोई आपकी नजरों में हो तो मुझे बताना जो मेरे हिसाब किताब को रख सके, क्योंकि मुझे पढ़ाने से टाइम नहीं मिलता है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं और आगे की बात करते हैं। ओके, तो अनअकैडमी ने बहुत कुछ दिया है, और एक बात बताएं आपको, महिला से उसकी उम्र और पुरुष से उसकी वेतनमान सैलरी नहीं पूछा करते हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नए क्वेश्चन की। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं और समझते हैं सवाल क्या मिलता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा। बारह के दो गुणजों का लघुत्तम समापवर्त्य एक हजार छप्पन है, यदि इनमें से एक संख्या एक सौ बत्तीस हो तो दूसरी संख्या क्या होगी, यह आपको बताना है। नैना, बात समझते हैं जवाब क्या मिलता है। एक बारह के दो गुणजों और लघु का लघुत्तम समापवर्तक एक हजार छप्पन है, यदि इनमें से एक संख्या एक हजार सौ बत्तीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी? बड़ा ही आसान सवाल, हर किसी एग्जामिनेशन में इस तरह का सवाल रखा मिल जाता है, बस आपको निकालना है जवाब, और वो भी जबरदस्त तरीके से, गलती ना हो जाए और देर ना हो जाए, कहीं देर ना हो जाए, क्योंकि आजा रे तुझे तेरा प्रश्न बुलाए परीक्षा में, ऐसा कहता है प्रश्न, लेकिन ज्यादा देर कर दोगे तो निकल जाता है हाथ से। Okay, clear, clear cut, okay done, is everything okay? Okay, तो दीजिएगा जवाब, और मैं चाहूंगा आपका मुझे क्या जवाब मिलता है, तेजी से उत्तर मिलेगा आपके सामने है। मैं अच्छा हूं ममता, आप कैसी हैं? मैं अच्छा हूं। Tanu, hello Tanu, how are you?
आप अच्छी हैं, वेरी गुड। चलिए तो भाई सवाल को देखो, इस सवाल को करने के बहुत सारे तरीके हैं। अगर आप किताब की तरफ दौड़ोगे, आओ वेदों की तरफ लौटे तो प्रॉब्लम होगी, क्योंकि वहां पर आपको पता नहीं कैसे कैसे दिखाएगा, ऐसे करके दिखाएगा, वैसे करके दिखाएगा। मैं आपको और तरीके से करके बताता हूं, समझना एक बात। उसने बोला बारह के दो गुणज यानी द मल्टीपल ऑफ ट्वेल्व। अब ये दो बारह के मल्टीपल की बात क्या है? अगर मैं बारह की बात करता हूं तो बारह के दो मल्टीपल क्या हुए? मैंने कहा चौबीस भी इसका मल्टीपल है, छत्तीस भी इसका मल्टीपल है, समझते रहे ना। बारह के दो मल्टीपल हुए चौबीस और छत्तीस। अब ये बारह के मल्टीपल हैं तो इसका मोटी सी बात क्या हुई, तो बारह इन दोनों को काटेगा ना। अगर बारह के दो गुणज है तो मैंने माना चौबीस और छत्तीस, फॉर एग्जाम्पल चौबीस छत्तीस है, तो बारह दोनों को डिवाइड करेगा कि नहीं करेगा? हाँ कि ना? और जो चीज कंप्लीटली डिवाइड कर दी वो क्या कहलाती है, जरा बताओ मुझे एक बार, मेरे कान में बता दो, कमेंट में ना बताओ तो क्या कहते हैं उसको? अगर आपकी कॉमन चीज कोई किसी को काट रही है तो उसको बोलते हैं एचसीएफ, उसी को तो बोलते हैं एचसीएफ, यानी मासा, उसको बोलते हैं जो दोनों को काट दे। तो यानी सवाल का अगर मैं इनडायरेक्टली मीनिंग समझू तो क्या है कि least common multiple of two multiples of twelve, यानी ये क्या कहता है कि बारह के दो गुणजों का लघुत्तम समापवर्तक एक हजार छप्पन है, तो वो बारह के दो गुणज है, उसका मतलब क्या है, this is the HCF. Clear? अब सवाल में क्या प्रॉब्लम आई? मुझे तो लगता नहीं, क्योंकि तो आप सबको पता है पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर एलसीएम इंटू एचसीएफ, ऐसी करते हो ना भैया। अब उसने बोला एक संख्या एक सौ बत्तीस है यहां पर, लो ओ my God, सवाल तो यूं ही हो गया। एलसीएम देता कितना, एक हजार छप्पन लिख देते हैं one zero five six, multiply HCF कितना है ट्वेल्व, ऑलरेडी मैंने निकाल के बता दिया आपको। अब आपको बी निकालना तो, तो b is equal to what, आपने कहा one zero five six multiply by twelve upon one thirty two, divide कर दे तो ग्यारह बार, ग्यारह नाम निन्यानवे, ग्यारह छक्का छियासठ, तो राइट ऑप्शन नाइन्टी सिक्स। समझ में आया? बस एक छोटी सी छोटी सी, ओके गालिब हुसैन मैं अच्छा हूं, आप कैसे हैं, छोटी सी बात दिमाग में रखनी थी और आपने छोटी बात को मोटी बात बना करके सवाल को सॉल्व कर दिया। तो ऐसी ही छोटी छोटी बातों को समझना है और सवालों को करते जाना है। और सवाल अच्छा लग रहा हो तो लाइक भी करते जाना, मैं बोल नहीं रहा तो इसका मतलब लाइक ना करोगे, हैं? कर दो जल्दी से, पैसे थोड़ी लग रहे हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल आपके समक्ष रखता हूं, ये रहा। एक समकोण त्रिभुज की परिधि चालीस सेंटीमीटर है, इट्स फोर्टी। यदि कर्ण की लंबाई सत्रह हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो, इट्स फोर्टी। ओके दोस्तों, that is forty, ये चालीस है। तो एक समकोण त्रिभुज की परिधि चालीस सेंटीमीटर है, यदि कर्ण की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? The perimeter of a right angle triangle is forty centimetre.
square. If the length of the hypotenuse is 17 centimeter, find the area of the triangle. Next class मेरी अब एक बजे होगी, चार दिन लगातार मैं आपके साथ रहूंगा एक बजे। तो अभी मैं जा नहीं रहा हूं इसे, पर आप आना मत भूलिएगा एक बजे, ठीक है ना? हाँ चलो, सवाल आपके सामने, जवाब चाहूंगा क्या मिलेगा। Okay, here we go with the answer. मुझे उम्मीद है आप जरूर देंगे। तब तक मैं इसकी चित्रकारी आपके लिए कर देता हूं। चित्रकारी ये है, ये है आपका समकोण त्रिभुज। सपोज ये A, this is B, this is C, and this is A, this is B, this is C. These are the length of the triangle. उसने बोला उसके कर्ण की लंबाई सत्रह सेंटीमीटर, ओके। उसने बोला त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कर दो। अब तो कर सकते हो ना, तो चलो मैं ही करके बता देता हूं। कैसे समझोगे, किताब वाला समझोगे कि शॉर्टकट समझोगे, दोनों तरीके हैं। तो पहले शॉर्टकट बताते, फिर बुक वाला बताते, जो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। ओके, आपको शायद याद होगा एक कंसेप्ट है ट्रिपलेट, सुना होगा आपने हम ट्रिपलेट का, है ना, त्रिफलक जिसको बोल देते हैं हिंदी में, ट्रिपलेट। यानी उसका मीनिंग क्या होता है, ऐसी तीन भुजाएं जिनसे मिलकर समकोण त्रिभुज का निर्माण होता है उसको ट्रिपलेट कहते हैं। और वो कॉमन सी कौन कौन सी उनको लिख देता हूं यहां पर देखना। जैसे तीन चार पांच, इनमें बड़ी भुजा कर्ण होती है, हाइपोटेनस होती है। आपने कहा ओके, पांच के साथ लिखते हैं पांच बारह तेरह, छह आठ दस, सात चौबीस पच्चीस, आठ पंद्रह सत्रह। तो ये कुछ कॉमन ट्रिपलेट्स हैं जो अधिकतर एग्जामिनेशन में यूज होते हैं। इन्हें सबसे समकोण त्रिभुज का निर्माण होता है, और जिसको निकाल लेना है तो मुझे बता देना, ठीक है ना। तो अगर मैं सत्रह विकर्ण की बात करता हूं, उसकी दोनों भुजाएं कौन सी है, याद रखना हमेशा समकोण त्रिभुज में लगेगा। कितना हुआ, दैट इज एक पंद्रह और एक आठ। अब मैं इसको प्रूफ करता हूं, क्या मेरी बात सही है। तीनों को जोड़ करके चालीस आना चाहिए भाई, वही तो कहा परिमाप तो यही होता है ना। अगर मैं तीनों को जोड़ दूं तो क्या होगा, पंद्रह आठ तेईस और सत्रह चालीस। अरे वाह, ये तो सवाल हो गया। अब समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, area, it's one upon two into base into height. तो वन अपॉन टू बेस कितना है, आपने कहा बेस है इसका पंद्रह और हाइट है इसकी आठ। अब जो आप चाहें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पंद्रह चौके साठ, तो साठ सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर इसका राइट आंसर होगा, साठ। समझ में आया? अब इसको मैं बेसिक से भी करा देता हूं। ये तो मैंने आपको इस क्वेश्चन को देखते ही बिना देखे एक लंबी सांस लो ऐसे करके और छोड़ दो सवाल का उत्तर, बस इतना सा काम करना है। एक लंबी सांस खींचो और उत्तर छोड़ो, जैसे बाबा साहब छोड़ते ना, बाबा अनुलोम विलोम करते हैं, अंदर सांस लेते बाहर निकालते बीमारी खत्म। ऐसी सवाल खत्म चाहिए मुझे आप लोगों से। बात समझ में आ गई?
हाँ, ट्रिपलेट को निकालते कैसे, ये बड़ा क्वेश्चन आपने मुझसे पूछा है, अभी बताता हूं ट्रिपलेट को कैसे निकालते हैं। उससे पहले इसको बेसिक तरीके से और करा देता हूं। ये ट्रायंगल था आपके सामने, आपने कहा ये सी बराबर कितना है 17, ये ए और बी, आप सभी जानते हैं समकोण त्रिभुज है ना, तो क्या होता है ए आधार का वर्ग जमा लंब का वर्ग बराबर कर्ण का वर्ग, है ना, यानी A square plus B square is equal to 17 का स्क्वायर, इक्वेशन नंबर 1। उसने बोला पेरीमीटर, परिमाप कितना है तीनों भुजाओं का टोटल। इधर देखिएगा A plus B plus C is equal to कितना 40, सी का वैल्यू आपको पता है A plus B plus 17 is equal to 40, तो सॉल्व कर दें A plus B is equal to 23, equation number 2। आपके सामने दो इक्वेशन आई, इक्वेशन नंबर 1 मैं यहां लिख देता हूं, that is A square plus B square, और दूसरी इक्वेशन क्या है A plus B is equal to 23। Okay, इसको लेता हूं, मैंने इसका स्क्वायर कर दिया, what will be A plus B का whole square, is it what A square plus B square plus two A B, is it clear? यहां तक समझ में आ रहा है बेसिक से? ओके, थैंक यू ममता जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपको मेरी टीचिंग पसंद है। तो क्या करें भाई, ए प्लस बी का वैल्यू तो लिखा हुआ है 17 का square, sorry 23, is it A plus B 23 ना, तो 23 का square is equal to A square plus B square का वैल्यू 17 का square is equal to two A B. आपने क्या कहा, इसको इधर भेज दिया, तो two A B is equal to 23 square minus 17 square, या two A B is equal to what 23 plus 17 और 23 माइनस 17, ऐसे तो लिखते हो A plus B A minus B, और A B is equal to what 40 multiply by 6 upon 2, 120। तो ए बी का मल्टीप्लाई कितना 120, यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई 120 है। और इतना बड़ा करना पड़ेगा अगर आपको ऐसे करोगे तो, ए बी का मल्टीप्लाई 120, और आपका फॉर्मूला क्या होता है one upon two into A B, तो भाई one upon two A B कितना 120, आपने डिवाइड कर दिया दैट इज 60। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, अगर आप बेसिक से करोगे तो you have to follow these steps, है ना। मस्त लगा, अरे क्या बात है, शुक्रिया। अब तो मैं और चौड़ा हो गया, ऐसे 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 कमेंट सुनकर तो मैं खुश हो जाता हूं ज्यादा। चलो बात समझ में आ गई, क्लियर है, बात समझ में आई आपको? ओके ग्रेट। अब मुझसे बोला ट्रिपलेट कैसे निकालते हैं, चलो ट्रिपलेट भी सिखाता हूं, एक मिनट देखना, मैं एक काले कलर की स्क्रीन आपके लिए लाता हूं जिससे कि आपको पता लग जाए ट्रिपलेट को कैसे करते हैं। यह है ब्लैक स्क्रीन आपके सामने, ओके, इसमें तो कुछ ज्यादा ही गोरा सा हो जाता आदमी, पता नहीं कितना ब्लैक है ये। ओके समझते हैं। देखो ट्रिपलेट निकालने के दो तरीके से निकलता है, मैं दो भाग में इस स्क्रीन को तोड़ता हूं, एक ऑड नंबर का और एक इवन नंबर का, मैं दोनों को बताता हूं। अब देखो ट्रिक समझना कैसे निकालते हैं। अगर आप ऑड नंबर लेते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने तीन नंबर लिया, तीन, तीन का ट्रिपलेट कौन कौन से होंगे, तो क्या करना है, इस संख्या का क्या करना है, स्क्वायर।
कर दिया। उसके बाद क्या करना है, इसको दो से डिवाइड। क्या किया मैंने, समझ रहे हो, मैंने किया स्क्वायर, तीन तीन नौ बटा दो, दो से भाग करना है, तो ये क्या बना 4.5। तो इससे पहली कौन सी संख्या जो पूर्ण है, ये दशमलव में संख्या है, पूर्ण संख्या कौन सी है, आपने कहा सर चार, और बाद वाली कौन सी है, चार दशमलव पांच से पहली पूरी संख्या, चार दशमलव पांच के बाद वाली पूरी संख्या, आपने कहा पांच, तो ट्रिपलेट क्या बना तीन चार पांच। Is it clear? बात करते हैं पांच का निकालते हैं। चलो पांच में क्या करा मैंने, पांच का ट्रिपलेट कैसे निकालूंगा, पांच का स्क्वायर किया, कितना हुआ पच्चीस, पच्चीस में दो का भाग क्या आया साढ़े बारह। अब साढ़े बारह से पहली पूरी संख्या बारह और बाद वाली तेरह, तो पांच का ट्रिपलेट क्या बना पांच बारह तेरह। निकाल लोगे ऑड नंबर का, किसी भी ऑड नंबर का, यस के नो। अब बात करते हैं इधर वाले इवन नंबर की भी देख लो। इवन नंबर क्या होता है, that is even number. मैंने कहा चार का निकालते हैं, तो चार में क्या करना है, पहले स्क्वायर नहीं करना है इसमें, इसमें पहले इसको दो से भाग करना, बस ये स्टेप अलग है। इसमें पहले क्या कर रहे थे, स्क्वायर कर रहे थे ना, इसमें पहले स्क्वायर नहीं करना, पहले डिवाइड करना होता है। ये बना दो, अब इसका स्क्वायर कर दो, it will be four. तो चार से पहली पूरी संख्या तीन, चार के बाद वाली संख्या पांच, तो क्या बना तीन चार पांच। अभी निकाला था ना उधर, ओके। छह का निकाल के बताता हूं, अगर आप छह की बात करते हो तो कैसे निकालोगे, छह का आधा तीन का स्क्वायर नौ, नौ से पहली संख्या आठ, नौ के बाद वाली संख्या दस, तो क्या बना छह आठ दस। आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। Is it clear ना, बात समझ में आ गई, सही है, ओके डन। तो इवन ऑड का ऐसे, आप कोई भी नंबर ले लो, आप उसके बाद आठ ले सकते हो। देखो आठ को बताता हूं एक बार व्हाइट कलर में यहां पर, तो ये आठ ले लें तो क्या हुआ, आठ का ट्रिपलेट, तो आठ बटा दो बराबर चार का स्क्वायर बराबर सोलह, सोलह से पहले पंद्रह, सोलह के बाद सत्रह, तो क्या बना आठ पंद्रह और सत्रह। Is it clear, समझ में आ गई बात, कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को भाई? Is it clear? Okay very good. अब मैं आगे बढ़ जाऊं, ट्रिपलेट निकालने आगे हूं तो यस कर दो एक बार। ट्रिपलेट कैसे निकालते हैं, अगर आगे हो तो एक बार यस कर दो। इतना लंबा फॉर्मूला, ये सही है, ठीक, ओके डन, आगे बढ़ूं, वेरी गुड। एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर, चलिए ये रहा। यदि सात क्रमागत, क्रमागत मींस कॉन्जुगेटिव संख्याओं का औसत तैंतीस हो तो इनमें सबसे बड़ी संख्या क्या है? The average of seven consecutive numbers is 33. Which are one of the greatest number? तो सवाल आपके सामने है साथियों, जवाब की उम्मीद आप लोगों से बड़ी उम्मीद लगा के बैठे हैं कि जवाब एकदम सही आना चाहिए, नहीं तो गड़बड़ नहीं होनी चाहिए सवाल में। ओके, डू और डाई डी छत्तीस, मुझे ऑप्शन मिला है थर्टी सिक्स, मैं इसको येलो कलर में ब्लॉक कर देता हूं। सब लोगों ने, क्या बात है, तालियां इस बार आपके लिए, बहुत बढ़िया जवाब। इस बार तो आपने झंडे गाड़ दिए, बहुत ही अच्छा जवाब दिया आपने, thirty six, that's very nice answer. चलो देखते हैं आखिरकार के आंसर में हुआ कैसे। अगर मैं इसको बेसिक तरीके से बताऊं जो आपको किताब में मिलता है, तो पहले वैसे ही बता देते हैं, फिर आपको कॉन्सेप्ट बताते हैं। मैंने माना पहली संख्या x, दूसरी संख्या x प्लस वन, कॉन्सेक्यूटिव लगातार है ना, तीसरी संख्या x प्लस टू, नेक्स्ट संख्या x प्लस थ्री, उसके बाद x प्लस फोर, उसके आगे संख्या x प्लस फाइव और x प्लस सिक्स, यही तो होंगी सात संख्याएं, one two three four five six seven, सात संख्याएं हो गई। उसने बोला इनका औसत, और एवरेज क्या होता है आप तो सभी जानते हैं, total upon number of digit, average होता है ना। <coughs> एवरेज आपको दिया थर्टी थ्री, तो मैं क्या इन सबको जोड़ दूं? आपने तो कहा total upon number of digit, और नंबर ऑफ डिजिट कितनी सेवन, वो किसके बराबर है थर्टी थ्री के बराबर है। सबको ऐड करके इधर ले आया मैं, one two three four five six seven, seven x plus एक तीन छह दस इक्कीस upon seven is equal to thirty three. ये सेवन यहां से बाहर निकाल लो, x plus three upon seven is equal to thirty three, इससे ये कट गया, x बराबर thirty three minus three is equal to तीस। X का वैल्यू तीस, जब x का वैल्यू तीस है तो भैया प्रॉब्लम क्या होगी, ये तीस, ये इकतीस, ये बत्तीस, ये तैंतीस, ये चौंतीस, ये पैंतीस और ये छत्तीस, और यही पूछ रहे थे भाई साहब। ये बेसिक तरीका है जिससे आप क्वेश्चन करते हैं। Is it clear? अगर आपको एवरेज का कॉन्सेप्ट पता है तो इसमें इतना करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आप इजीली हैंडल कर लेंगे। अब मैं आपको थोड़ा सा स्मार्ट वे बताता हूं <clears throat> कैसे सॉल्व करते हैं। Is it clear? यहां तक कोई दिक्कत किसी को हो तो मुझे बताए, नहीं तो फिर चला जाए। प्रणाम जयपुर की धरती को प्रणाम, रजवाड़ों की इस भूमि को प्रणाम, कैसे हैं आप? महाराणा प्रताप की भूमि को प्रणाम। ओके, देखते हैं सवाल स्मार्ट वे में कैसे करते हैं। अगर हम बात करते हैं सात क्रमागत संख्याओं का औसत कैसे करें, क्रमागत मतलब कॉन्जुगेटिव, लगातार हैं, कोई भी गैप नहीं है, और संख्याएं कितनी है seven, one two three four five six seven, सात संख्याएं आपके सामने है क्रमागत, वो है सात, मैंने लिख दी। उसने बोला औसत तैंतीस है। अब मैं समझा दूं, अगर मैं बोलूं तीन चार पांच, ये लगातार संख्या, इनका औसत क्या? आपने कहा पांच चार नौ और तीन बारह से तीन को डिवाइड करो चार, या इनका मिड वैल्यू। जब भी नंबर ऑफ टर्म्स लगातार होती हैं, कॉन्जुगेटिव होती हैं, तो जो मिड में संख्या होती है वही उनका एवरेज होती है। आप निकाल के देखना। तो इस सवाल में देखें तैंतीस लिखा था, इसका मतलब क्या है?
ये मिड वाली संख्या है, कहां पर? यहां पर, क्योंकि एवरेज है। अब तो सवाल आसान बन गया। 33 के पहले 3 नंबर, 33 के बाद में 3 नंबर, तो 33 से पहले 32, 31, 30, 34, 35, 36, सारे नंबर आ गए। अगर आपको कॉन्सेप्चुअल स्टडी आपने की है तो आप आसानी से कर सकते हैं। क्लियर? कोई प्रॉब्लम? तो मैंने क्या, कैसे क्या लगाया कि क्योंकि जब एवरेज निकालते हो तो एवरेज हमेशा ऑड नंबर का एग्जैक्ट मिड टर्म होता है, अगर वो कॉन्जुगेटिव है। आप इनको एपी में भी समझ सकते हैं, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, समांतर श्रेणी भी इसको कई जगह बोला जाता है। तो राइट ऑप्शन समझ में आया कैसे किया, क्योंकि एवरेज मिड में था तो 3 पहले नंबर, तो कॉन्जुगेटिव वाले सवाल हम आसानी से ऐसे कर सकते हैं। समझ में आ गया है भाई सबको? <clears throat> क्लियर? कोई प्रॉब्लम तो नहीं? तो there is no need to find out any solution कि आप एक्स वैक्स के चक्कर में पड़ो। क्वेश्चन देखो, उत्तर 33 के आगे 3 36, बात खत्म। बिल्कुल सही कहा आपने बीटीसी एजुकेशन। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल, राइट ऑप्शन 36 आपके स्क्रीन पर ये रहा। एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक लेने थे, उसने 178 अंक प्राप्त किए तथा 22 अंकों से अनुत्तीर्ण घोषित किया गया। कुल पूर्णांक क्या था ये आपको बताना है। 200, 500, 800, 1000। Okay, English version is also there. A student had to score 40% off to pass the exam. He scored 178 points and was declared unsuccessful with 22 points. What was the total integers and total value or total maximum marks? देखते हैं आपका जवाब मुझे क्या मिलता है, जल्दी से दीजिएगा, गलती ना हो जाए, सवाल का उत्तर एकदम गोली की स्पीड से आए। ओके, 10 का मुझे मिला है 50, 500। ओके, सबने कहा 500। राकेश, गौरव, बीटीसी, देव, विलाल, बहुत बढ़िया। 500 आप सब लोगों का आंसर, ग्रेट, बहुत ही बढ़िया। समझते कैसे इसको, देखो फिर टेक्निकली समझो। एक छात्र है, अगर वो पास होना चाहता है तो उसे 40% नंबर लाने होते हैं। यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं, सवाल लिखा है। उसने बोला उसे 178 अंक मिले, ये हमारा बेचारा टिल्लू था, इसको 178 नंबर मिले और 22 नंबर से फेल हो गया बेचारा। अब क्या हुआ, 178 नंबर मिले, 22 नंबर से फेल हो गया। इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग क्या है बाबरा देवीलाल, इसका मीनिंग क्या है कि अगर मेरे टिल्लू लाल को 22 नंबर और मिल जाते तो बेचारा पास हो जाता।
यही मतलब तो है भाई, वो 178 नंबर लाया और 22 नंबर से फेल हो गया। मतलब क्या हुआ, अगर इस टिल्लू को 22 नंबर और मिल जाते तो ये पास हो जाता, और 22 नंबर मिलकर उसके टोटल कितने नंबर बन जाते? आपने कहा 200। अगर वो 200 नंबर ना ले तो पास हो जाता, और पास कितने पे होते? 40% पर, यानी वो 40% नंबर ले आता। तो मतलब क्या हुआ, 40% का वैल्यू कितना है? 200। आपसे पूछा 100% का वैल्यू, तो निकाल सकते हैं 200 मल्टीप्लाई बाई 100 बटा 40, 40 पंजे 200, 500 नंबर होंगे टोटल। क्लियर है? आग लगा दी 500 देकर, बहुत बढ़िया। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी, कोई चिंता, कष्ट, शिकन, और कुछ बचाओ तो बता दो, हालांकि मैंने सारे नाम ले दिए हैं। क्लियर है, बात समझ में आएगी। Option number B is the right answer. अब मैं आगे बढ़ूं, एक और सवाल की तरफ रुख किया जाए। सब लोग रेडी हैं, तैयार हैं? Okay, one more question for you guys. तो देखते हैं एक और जवाब आपके स्क्रीन पर ये रहा। एक समचतुर्भुज की भुजा, इसको बाद में कराऊंगा, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है एक्चुअली, इसकी डिजिट्स गलत लिखी है मुझे लग रहा है, क्योंकि भुजा छोटी नहीं हो सकती, कर्ण होती है वो, इसलिए इसको देखते हैं। चलो, एक फल विक्रेता ने 15 रुपए के 6 की दर से केले खरीदे और 12 की 4 की दर से बेच दिए, उसका लाभ प्रतिशत बताओ कितना हुआ? 10, 20, 30, 40। A fruit seller bought bananas at the rate of 15 to 6 and sold 4 to 12. Find out its benefit and profit, how much profit he earned. समझते हैं। इस सवाल को करने से पहले मैं एक चीज आपसे पूछना चाहूंगा और चाहूंगा आपके कमेंट में आंसर मिले। <clears throat> एक आदमी 20 केले 25 रुपए की खरीद के लाया और वो 20 केले 38 रुपए के बेच दिए। एक आदमी 20 केले 25 रुपए के खरीद के लाया और उस आदमी ने वो 20 केले 38 रुपए के बेच दिए, कितने का फायदा हुआ? कौन बताएगा मुझे आप में से? एक आदमी आया, 20 केले 25 रुपए के खरीद के लाया और वो 20 केले 38 के बेच दिए, तो फायदा कितना का हुआ? आपने कहा सर 13 रुपए का, 13 रुपए का फायदा हो गया, है ना। ये कैसे निकाल दिया आपने इतनी जल्दी?
हाउ इट्स पॉसिबल कि आपने तुरंत तेरह बता दिया? उसका सिर्फ और सिर्फ रीजन एक है, क्या? क्योंकि यहां पर क्वांटिटी इक्वल थी, बीस केले थे, बीस ही लाया, बीस बेच दिए, तो सवाल इजीली हैंडल हो जाता है। क्वांटिटी अगर बराबर दी हो तो सवाल इजीली हैंडल हो जाता है, लेकिन क्वेश्चन में तो गड़बड़ है, वहां खरीद के कुछ ला रहा है, बेच के कुछ ला रहा है, इट्स वेरी डिफिकल्ट। तो क्यों ना मैं क्वांटिटी को बराबर कर लूं तो मेरा सवाल आसान हो जाएगा ना। तो चलो उसकी तरफ कूच करते हैं और क्वांटिटी को बराबर करना सीखते हैं। देखिए, एक तरफ मैंने रुपए लिखे, एक तरफ मैंने लिखे क्वांटिटी। उसने बोला पंद्रह रुपए के छह केले लाया कॉस्ट प्राइस में, बारह रुपए के चार बेच दिए। मैंने क्या कहा था, अगर ये क्वांटिटी बराबर हो जाए तो मेरा काम बन जाए। अभी मैंने बताया था ना बीस केले वाला एग्जांपल लेकर के। तो अगर मैं बात करूं आपसे तो ये आपको समझ में आ जाए, है ना। तो देखते हैं तो क्या करूं भाई, इसको बराबर करने के लिए मैंने क्या काम किया, मैंने ऊपर वाली रो में दो की मल्टीप्लाई कर दी, नीचे वाली में तीन की कर दी। मुझे क्वांटिटी बराबर करनी है बस, और कुछ नहीं करना। क्वांटिटी बराबर करना चाहता हूं, दैट्स इट, और कुछ नहीं। तो मैंने कहा देखा सारे में मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, कभी सोच रहे हो एक में काम चल जाएगा, सब में। तो नए रुपए और नई क्वांटिटी का जन्म हुआ। नए रुपए कितने बने, पंद्रह दूनी तीस, और क्वांटिटी कितनी होगी, छह दूनी बारह। और नए रुपए कितने बने, छत्तीस, और क्वांटिटी कितनी होगी, बारह। अब सवाल क्या हो गया, अब क्वेश्चन क्या बन गया कि भाई बारह केले तीस रुपए के लाया और वो बारह केले छत्तीस के बेच दिए, मेरा काम बन गया, बन गया कि नहीं? बारह केले तीस रुपए के लाके बारह केले छत्तीस के बेच दिए, फायदा कितने का? आपने कहा छह रुपए का, कितने पर? कॉस्ट प्राइस कितना, थर्टी, और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, छह पंजे तीस, बीस पंजे सौ, बीस percent is the right answer. Clear है? मैं भी समझ में आ गया होगा सभी को सवाल का जवाब, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी, ऐसा मुझे लगता है कि कोई भी प्रॉब्लम यहां पर नहीं होनी चाहिए। Everything is okay from your side, solution is in this side and question is in the side. बहुत बढ़िया, सबने कहा बीस परसेंट, खूबसूरती से जवाब दिया है आपने, कोई भी ऐसी बात नहीं जो आपको समझ में ना आई हो, दैट्स वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यदि पैंतीस घोड़ों के लिए पांच सौ चालीस किलोग्राम अनाज इक्कीस दिन के लिए पर्याप्त हो तो अट्ठाईस घोड़ों के लिए सात सौ बीस किलोग्राम अनाज कितने दिन के लिए पर्याप्त होगा, यह आपको बताना है। कौन? हाँ, हाँ, हो गया? नहीं हो गया मेरे तो खत्म। ओके गुड, देखते हैं जवाब क्या मिलता है आपका।
ओके चलो भाई, मुझे जवाब मिला है, आप लोगों को क्या मिला है देखते हैं, लेट्स सी। अब देखो यहां पर घोड़े दिए हैं, शायद आपको याद हो बचपन में हमारे एक मूछ वाले अंकल जी आते थे, खैर अभी भी आते हैं वो अपने घोड़े तांगे पे, और शायद याद होगा एक उन्होंने स्लोगन दिया था, क्या? असली मसाले सच सच, M D H, M D H, और एम डी एच की मिर्च का तड़का सारा अंग अंग फड़का। तो बस मैथमेटिक्स में वही लगा दो तड़का, आंसर आ जाएगा इन सवालों का। तो एम डी सुना ना, असली मसाले सच सच, एम डी एच, दो बार बोला ना M D H, M D H, तो आप भी दो बार लिख दो। ताऊ जी की बात कैसे टाल दे भाई, हमारे कक्का ने बोला दो बार बोलना M D H, M D, दोनों बार बोल दिया तो बस काम खत्म हो गया। M one D one H one, M two D two H two, दो बार बोला ना, बाद वालों को टू, पहले वाले को वन। अगर उसमें काम भी दिया हो तो नीचे काम भी लटका दो, डब्ल्यू मीन्स वर्क, बस आपका सवाल हो गया हल। क्लियर है? फार्मूला याद रहेगा? हाँ, असली मसाले सच सच एम डी एच, वो भी दो बार M D H, M D H, और डब्ल्यू नीचे लगा दिया वर्क इनके, कोई बात नहीं। एम वन, अब एम में से होता आदमी, डे मीन्स होते दिन, एच मीन्स होते आवर्स, और डब्ल्यू मीन्स होता वर्क। मैं लिख देता हूं, M means man, D means day and H means hours, और W means work. These are four quantities you have to put equal. अब लेकिन यहां पर घंटे तो कहीं नहीं है, तो घंटे नहीं तो छोड़ दो घंटे को, घंटे को घंटा जाने दो, है ना, छोड़ दो, छोड़ दिया, घंटा नहीं था इसमें। ओके, अब देखते हैं यहां पर सवाल कैसे करें। अब यहां आदमी तो है नहीं, तो आदमी की जगह सजीव चीज कौन सी है? घोड़ा। तो यानी एम वन कितना है? घोड़ा पैंतीस, दिन कितने हैं? इक्कीस, और खाना कितना खाना, काम कितना करना, पांच सौ चालीस किलोग्राम का खत्म करना राशन। दूसरे में देखें अट्ठाईस घोड़े थे, दिन नहीं दिए थे, डी टू नहीं पता था, और खाना कितना था सात सौ बीस। इसको ऐसे काट दे जीरो से जीरो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो D is equal to what, D two is equal to what. आपने कहा सर पैंतीस मल्टीप्लाई बाई इक्कीस मल्टीप्लाई बाई बहत्तर upon fifty four multiply by twenty eight. Clear है भाई? कोई प्रॉब्लम हो तो बताते रहना, ठीक है ना। तो यहां पर काटें, चलो सात से काटते हैं, सात पंजे पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, चार अठारह चौक बहत्तर, अठारह तीन चौवन, तीन सत्ते इक्कीस, सात पंजे पैंतीस, 35। क्लियर? आग लगा दी, 35 दे दिया, जवाब आपने एकदम सही दे दिया, 35 is the right answer, कोई प्रॉब्लम नहीं, इट्स 35। कूल आंसर आपका मिला है, 35 is the right answer. Okay done, समझ में आ गया। तो ऐसे सवाल आएँगे तो आपको महा मसाले याद आने चाहिए, डेली खाते हो ना मसाले, तो उनको लगाओ और कर डालो प्रश्न के हवाले, उत्तर हो जाएगा एकदम धीरे धीरे, हौले हौले। बढ़ते हैं आगे, एक और सवाल आपके स्क्रीन पर। चलिए, कोई धन साधारण ब्याज की किसी दर से 8 वर्ष में 2900 रुपए हो जाती है तथा 10 वर्षों में वो 3000 हो जाती है, तो ब्याज की दर ज्ञात करो। जरा बताओ कौन तर्क मुझे बताएगा। A sum becomes rupees 2900 in 8 years at a rate of simple interest and rupees 3000 in 10 years. Find the interest from the given below. H means hours. Gursimran, it's H means hours, घंटा। अगर उसमें घंटा भी है ना कि वो पांच दिन, पांच दिन काम करके प्रतिदिन 8 घंटे काम करते तो घंटा भी लगा देना। ओके, सवाल का जवाब आपके सामने। चलो सॉल्व करते हैं और देखते हैं क्या आपका जवाब मुझे मिलता है सही। ओके लेट्स सी। ओके देखो, कोई धन 8 वर्ष में कितना हो गया? आपने कहा 2900 रुपए, और वो 10 साल में कितना हो गया? आपने कहा 3000 रुपए। यही था ना भाई, वो 10 साल में हुआ 3000, 8 साल में 2900। और याद रखना कभी भी मूलधन नहीं बदलता है, हमेशा ब्याज बदलता है। उसको ब्याज चढ़ता रहता है तो ब्याज बदलता रहता है। तो मैं इन दोनों को घटा दूं तो 2 साल में कितना ब्याज आया? 100 रुपया। तो 2 साल में ब्याज 100 रुपये आया है। बात समझ में आ रही है? 2 वर्ष में 100 रुपये ब्याज आया है तो 8 साल में कितना आया होगा? आपने कहा दो चौके आठ, सौ चौके चार सौ रुपए। हाँ जी, 8 साल में 400 रुपये ब्याज आया कि नहीं आया? हाँ कि ना? बिल्कुल सही बात है भाई। 2 सालों में 100 रुपये ब्याज है तो 8 साल में क्यों निकाला? क्योंकि वो टोटल धन 8 साल में इतना रुपया हो रहा था, क्योंकि कुल धन कितना था 8 सालों के बाद 2900, याद रखना। और ये क्या था? प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, दोनों को मिलाकर था ये। तो मैंने 8 साल का इंटरेस्ट निकाला, क्योंकि जब 2 साल का 100 रुपए तो 8 साल का 400 रुपए। तो अगर मैं 2900 में से 400 निकाल दूं तो मुझे 2500 रुपए मिलेगा। वो क्या है? वो प्रिंसिपल अमाउंट है, यानी वो प्रिंसिपल अमाउंट था। तो धनराशि कितनी होगी? 2500 रुपए। अगर वो आपसे पूछता है कि धनराशि कितनी है तो 2500 रुपए वो धनराशि है। अब 2500 रुपए पर एक साल का ब्याज कितना है? 50 रुपए ना। जब 2 साल का 100 है तो एक साल का तो 50 हो गया। आप क्या करेंगे? 50 रुपए मिलते हैं उसको 2500 रुपए पर। परसेंटेज पूछ रहा था आपसे, दो परसेंट। तो वो धन कितना है? अगर वो धन पूछे तो पच्चीस सौ रुपए और पूछे ब्याज परसेंटेज रेट ऑफ इंटरेस्ट तो वो कितना है? दो परसेंट। समझ में आ गया भाई? ऐसा कोई मेरा साथी जिसको समझ ना आया हो? हाँ दोबारा से बता देता हूं चौधरी साहब, दोबारा समझ लो, फिर समझ लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो उसने बोला साधारण ब्याज से दस सालों में वो धन जो था वो तीन हजार रुपये हो गया। यानी याद रखना इन सब धन में आपका प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट दोनों इन्वॉल्व है, क्योंकि कोई धन दस साल में तीन हजार हुआ है तो मतलब क्या हुआ, पी प्लस आई तीन हजार रुपए हो गया। इज इट क्लियर? हाँ मैं कर रहा हूं रिपीट चौधरी। उसके बाद उसने बोला आठ साल में वो कितना हो गया था, वो उनतीस सौ रुपये हो गया था, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों मिला करके। अगर मैं आपसे एक बात करता हूं तो दो साल में कितना ब्याज मिला, क्योंकि मूलधन तो सेम रहता है, ब्याज ही तो बढ़ रहा है हर बार, तो दो सालों में ब्याज मिला तीन हजार माइनस उनतीस सौ सौ रुपए। इज इट क्लियर? तो एक साल का ब्याज कितना है, आपने कहा पचास रुपए। इज इट क्लियर? उस आदमी को एक साल में पचास रुपए ब्याज मिलता है। यहां तक क्लियर है? उस आदमी को एक साल में पांच पचास रुपए ब्याज मिलता है। ओके ओके, एक साल में पचास रुपए ब्याज मिला, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसने कहा भाई, उसने बोला है आठ साल में वो धन कितना हो गया था, उनतीस सौ रुपए हो गया। इसमें मूलधन भी जुड़ा हुआ था, इसमें ब्याज भी जुड़ा हुआ था। तो अगर मैं आठ साल का ब्याज इसमें से निकाल दूं अमाउंट में से, तो मुझे मूलधन मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो मैंने देखा एक साल का ब्याज पचास रुपए है, तो आठ साल का कितना हो जाएगा, पचास गुणा आठ, चार सौ रुपए हो गया ना। तो आठ सालों में से चार सौ रुपए ब्याज के मिले उनतीस सौ रुपए में से। उनतीस सौ रुपए टोटल धन था, ब्याज प्लस मूलधन, ब्याज था चार सौ रुपए, तो मूलधन कितना बना, प्रिंसिपल कितना बना, आपने कहा पच्चीस सौ रुपए। तो अगर वो पूछता है टोटल मूलधन कितना था, तो आपने निकाला ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ओके, अब क्या करें, अब भाई पच्चीस सौ रुपए है, अब आपसे या तो आप ऐसे निकाल लो कि P R T upon hundred, नहीं तो सीधा देखो ना, पचास रुपए का उसको प्रॉफिट ब्याज मिलता है, कितने पर, पच्चीस सौ रुपए पर। परसेंटेज में बदलने के लिए सौ की मल्टीप्लाई, जीरो से दो जीरो कट के पच्चीस दूनी पचास, दो परसेंट। और नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हो, S I is equal to P into R into T upon hundred, तो आप इसमें भी सॉल्व कर लो। एस आई कितना है, पचास रुपए है, पी कितना है, पच्चीस सौ रुपए है, आर कितना है पता नहीं, टी कितना है एक साल अपॉन सौ, इसको पुट कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी समझ में आ गया सबको? एनी इशू एनी प्रॉब्लम हो तो मुझे बताओ। तो एक सवाल और लेते हैं और बढ़ते हैं पंद्रहवां सवाल आपके लिए। ओके, बीस प्रतिशत व तीस प्रतिशत के दो क्रमवार बट्टे किस एक मात्र समतुल्य बट्टे के बराबर है? It means which two equal bets, that is discount of twenty percent and thirty percent are equal to one equal discount.
लो मैं आ गया डॉन। हाँ, why not? If you are interested then I will explain. If you are interested, you are not able to understand all the statement in Hindi, or you are not able to understand all the concept and the question process in Hindi, then I will explain in English. So don't worry. Both language we can use. It just depend on your choice. If you choose English, then I will speak out English. If you choose Hindi, then I will, मैं आपको हिंदी में संप्रेषण कर दूंगा। हाँ नहीं, मैं इंग्लिश में पढ़ाता हूं, लेकिन यहां पर दोनों मोड बाइलिंगुअल चलते हैं। ओके, क्वेश्चन आपके सामने है। तो which two equal two bets of 20% and 30% are equal to a single bets और सिंगल डिस्काउंट। तो यहां पर जवाब मिला 56%। चलिए बहुत अच्छी बात है, 56% मैं आपका लॉक कर देता हूं आंसर। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सबको पता है, क्लियर है। लेकिन, लेकिन अफसोस मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, मेरे मित्रों, ये गलत जवाब है। This is wrong answer. ये गलत जवाब चुना है आप लोगों ने, गलत जवाब। क्यों गलत जवाब, समझना। बट्टा डिस्काउंट हमेशा लॉस होता है। सर आप राम भाव कारू जाए फूफू चना खाए कांदा खाए आग भिकुआए हांडी घटिया सुटिया, ये हाँ इन सबको मैं जानता हूं, ये सब मेरे मित्र हैं, बचपन के साथी हैं। सुंदर भौजी, बीर गुंडी, भंगी मासी को जान, सबको मैंने पढ़ाया है। महेंद्र, ये सबको मैं जानता हूं, टेंशन मत लो। ओके, कभी इनसे मिले तो बोलना, हाय बोला था मैंने इनको, ठीक है। चलो देखते हैं सवाल क्या है। प्रतिशत तीस <laughs> प्रतिशत, ओके चलिए, तो 20% और 30% के दो क्रमवार बट्टे, जो बट्टा होता है वो डिस्काउंट होता है। सब नॉटी हो रहे हैं, मजाक कर रहे हैं मतलब। चलो, तो मतलब क्या है, 20% 30% का ये आपको फायदा नहीं है। This is discount and discount always be negative. तो जब भी आप इफेक्टिव परसेंटेज को यूज करते हैं ना, तो याद रखिएगा जब भी आपको डिस्काउंट मिलेगा, कमी मिलेगी, लॉस मिलेगा, तो सिंबल आप नेगेटिव यूज करेंगे। अगर आपको प्रॉफिट मिलेगा, फायदा मिलेगा, वृद्धि मिलेगी, तो आप क्या यूज करेंगे, तो आप क्या यूज करेंगे, उसको बोला जाता है पॉजिटिव में। हाँ भाई, अपने बच्चे हैं सब मेरे साथ ही हैं, तो मुझे उनके साथ ही रखना पड़ता है ना, इसलिए। चलो तो क्या करें, तो इसका मतलब क्या है, ये माइनस का 20 है। अगर आप फॉर्मूला देखें ना, A plus B plus A B upon hundred, तो मतलब क्या है, ये ए जो है वो माइनस का 20 है क्योंकि वो डिस्काउंट है।
बीबी जो है वो भी माइनस का थर्टी। याद रखना एग्जाम में गलत मत कर देना, फिर बोल रहा हूं, डिस्काउंट, लॉस, कमी, घाटा, ये सब नेगेटिव, प्रॉफिट, फायदा, वृद्धि, ये सब प्लस। ओके ओके, तो देखते हैं क्या मिलता है। तो माइनस का ट्वेंटी, माइनस का thirty plus minus twenty multiply by minus thirty upon hundred. Okay, that is what, that is minus fifty. और माइनस माइनस की मल्टीप्लाई प्लस होती है ना, प्लस का सिक्स, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड, दो जीरो से जीरो कट गए, तो माइनस का पचास प्लस का छह is equal to minus forty four. और ये माइनस शो क्या करता है, दैट इज लॉस, अभी बताया था ना मैंने, दैट इज लॉस, कमी, हानि, नुकसान, ये सब इस ये शो करता है। ओके, बात समझ में आई? तो चवालीस percent is the right answer, option number C is the right answer. Sir you are too funny, क्यों? अरे आप लोगों के साथ कोई मैं वो थोड़ी हूं कि गुरुकुल का मास्टर हूं, मैं डंडा लेके बैठूंगा। आप सब लोग शिक्षक बनने वाले हैं, आप सभी लोग मेरे साथी हैं, तो I am just with you. आपके जैसा अगर आपको पढ़ाया हुआ समझ में नहीं आया है तो अच्छी बात, पढ़ा हुआ समझ में आया, सारे टॉपिक समझ में आए, सब कुछ क्लियर है। Any issue, any problem, any issue if you have, you can write in the comment. तो कल मिलते हैं एक बजे। Don't forget to take my class at one P M tomorrow. तब तक के लिए दीजिएगा इजाजत।